So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Indian geography के चैप्टर नंबर सिक्स के बारे में, जो जिसका नाम है पॉपुलेशन। सो, इसमें देखेंगे पॉपुलेशन के बारे में, मतलब स्पेशली हम इंडिया की पॉपुलेशन के बारे में यहाँ डिस्कस करेंगे इसके बारे में। सो, जितने भी पॉपुलेशन के जितने भी डायमेंशन होंगे वो सारे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और देन इसके अलावा नेशनल प्रोडक्ट पॉपुलेशन पॉलिसी जो 2000 में आई थी, तो इसके बारे में भी देखेंगे थोड़ा। सो चैप्टर नंबर सिक्स इसका नाम है पॉपुलेशन। और इससे पहले चैप्टर नंबर वन टू थ्री फोर फाइव ये हमारे चैनल UPSC Library आ चुके हैं, आप इनको देख सकते हैं। तो पूरी सीरीज़ है और ये चैप्टर लास्ट चैप्टर है इसका, तो इस लास्ट चैप्टर को ध्यान से देखिए। आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। और आप UPSC Library को, जो UPSC Library का यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो पॉपुलेशन, सो पॉपुलेशन क्या होती है? तो पॉपुलेशन एक मतलब पीपल, जो पॉपुलेशन के बारे में देखें तो पॉपुलेशन ये है कि बंच ऑफ द पीपल, जो ह्यूमन पॉपुलेशन जो होती है जिसमें मैन, वुमेन, चाइल्ड जो होते हैं, तो उसको बोलते हैं पॉपुलेशन। और पॉपुलेशन में ये नहीं specifically human population, animal population भी होती है। सो स्पेशली हम इसमें ह्यूमन बींग्स के बारे में बात करेंगे। सो इसमें देखें तो people are important to develop the, the economy and society. इसमें बताया गया है कि जो पीपल जो होते हैं, जो पर्सन, जो ह्यूमन बींग्स हो गए, उसको बताया गया है कि वो सोसाइटी के लिए और इकोनॉमी के लिए कितने इंपॉर्टेंट है, जो उसकी इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए और प्लस इकोनॉमी सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए पीपल कितना इम्पोर्टेंट है। सो देन इसके अलावा द पीपल मेक श्योर, मतलब जो पीपल होते हैं वो, वो श्योर करते हैं लाइक जो रिसोर्सेज जो होते हैं तो उनका यूजेज और प्लस उसको जो मेक, मतलब उसके रिसोर्सेज जो उनको बनाना भी प्लस उनका यूज़ करना, पीपल्स को, वो जो इंसान जो है ह्यूमन बीइंग को, उनको अच्छे तरीके से आते हैं। Then themselves resources with varying quality. So इसी के उन्हीं की पीपल के हिसाब से उस रिसोर्स की जो क्वालिटी है उन पर डिपेंड करती है। लाइक इसमें एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे कोल हो गया, कोयला हो गया, वैसे तो एक वो पीस ऑफ रॉक है, वो एक तो एकदम पत्थर का टुकड़ा है, बट जो पीपल जो ह्यूमन बीइंग है उसको एकदम उन्होंने उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी, मतलब जो ऐसी टेक्नोलॉजी को उन्होंने इन्वेंट किया कि उस पत्थर के टुकड़े को ऐसे रिसोर्सेज की तरह यूज़ करने लगे। सो उसके जब पत्थर के रॉक को जब उसको उन्होंने टेक्नोलॉजी के थ्रू जो इन्वेंट की तो उसको कोयले के फॉर्म में उसको यूज़ किया और फिर उस उस रिसोर्स फिर उस रिसोर्स को फिर उसने उन्होंने यूज़ करना स्टार्ट किया। तो यही इसमें बताया गया। सो इसके अलावा पीपल जो है पॉपुलेशन के बारे में और भी इसमें बताया गया कि जो पीपल की इंपॉर्टेंस कितने की, लाइक जो नेचुरल इवेंट जो होते हैं, जो फ्लड हो गया या सुनामी हो गई, वैसे तो ये पूरे नेचुरल इवेंट्स है, बट ये तब तक नेचुरल इवेंट जब तक वो किसी पॉपुलेशन को इफेक्ट ना करे। लाइक ये तभी डिजास्टर बनता है जब तक वो अफेक्ट एक क्राउड डेड विलेज और टाउन, मतलब जब तक वो ह्यूमन पॉपुलेशन को इफेक्ट ना करे तब तक वो नेचुरल इवेंट्स हैं। लाइक नेचुरल इवेंट एक ये देख लीजिए, रेनबो हो गया। सो रेनबो से हमें कोई भी ऐसा कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज नहीं ना कि मतलब उससे कोई भी हमें खतरा नहीं, तो वो एक नेचुरल इवेंट्स। बट जब नेचुरल इवेंट्स एकदम डिजास्टर बन जाता है, लाइक फ्लड हो गया या सुनामी आ जाती है या तो, तो ये नेचुरल इवेंट्स वो डिजास्टर के फॉर्म में क्रिएट होने लगता है। वो मतलब यही कि जब तक वो जो पीपल फॉर्म है, जो ह्यूमन बीइंग को जब तक अफेक्ट ना करे तो वो नेचुरल इवेंट्स नेचुरल इवेंट ही रहते हैं। तो इसमें ये बताया गया कि देन इसके बाद बोला गया कि population is a pivotal element in social studies, मतलब सोशल स्टडीज में देखा जाए तो पॉपुलेशन का वो एक ना इंपॉर्टेंट रोल बताया गया है। So it is the point reference तो from which all other elements are observe and from which they derive significance and meaning. मतलब वही एकदम वो डिसाइड करते हैं या उसकी जो मीनिंग होता है वो उनके हिसाब से वो काफ़ी सिग्निफिकेंस या इंपॉर्टेंट मानी जाती है। सो लाइक इसमें हो गया जो रिसोर्सेज हो गए, कैलेमिटीज़ हो गई या डिजास्टर हो गई, ये सब उनकी मीनिंगफुल जो all are meaningful only in the relation to the human being. तो इनकी जो इंपॉर्टेंस है वो ह्यूमन बीइंग के रिलेशन में देखा जाए, उनके पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आती है। सो वो तभी ये रिसोर्स कैलेमिटी डिजास्टर वो तभी मीनिंगफुल होते हैं जब वो ह्यूमन बीइंग को किसी ना किसी तरीके से वो अफेक्ट करते हैं। So their number, so their number and distribution, growth and characteristic are qualities and provide the basic background for understanding and appreciating all aspect of environment. So यही जो पीपल के पीपल की जो अंडरस्टैंडिंग है, तो उनके जो समझने की वो है ना, सो इनका जो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया या उनकी कैरेक्टरिस्टिक हो गया या उसकी क्वालिटी हो गई, सो उसको अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग उसकी समझने और प्लस उसकी उस चीज़ को और ज़्यादा अप्रिशिएट करनी है, उसको और ज़्यादा यूज़ में लाना है, उसको कैसे किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं उस एनवायरनमेंट की उस पर्सपेक्टिव को या उस पर्टिकुलर एक थिंग को, तो वो पीपल ये वो ह्यूमन बींग्स के बारे में इसको बोला गया है। देन ह्यूमन बींग्स आर, मतलब ह्यूमन बींग्स आर प्रोड्यूसर, मतलब उनको बताया कि वो प्रोड्यूसर भी हैं और प्लस वो कंज्यूमर भी, मतलब वो प्रोड्यूस भी कर सकते हैं और प्रोड्यूस की चीज़ को कंज्यूम भी कर सकते हैं। तो लाइक उन दोनों को यही बोला कि वो प्रोड्यूसर भी है और कंज्यूमर्स भी है ऑफ द अर्थ रिसोर्सेज, जितने भी अर्थ के रिसोर्सेज हैं। Then therefore it is important to know how many people are there in country. So ये इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। It is important to know, मतलब ये जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है कि how many people are there in the country, मतलब देश में किसी एक कंट्री में, मतलब किसी एक कंट्री या किसी देश में कितने आदमी हैं, कितने ह्यूमन बीइंग, मतलब कितने आदमी रह रहे हैं। आदमी स्पेशली मीन ह्यूमन बीइंग, आदमी औरत, पीपल। सो वो कहाँ रह रहे हैं, वेयर do they live, मतलब वेयर डू दे लिव, मतलब कहाँ रह रहे हैं और कैसे रह रहे हैं, how they numbers are increasing है, उनकी जो नंबर है, उनकी जो संख्या है वो कैसे बढ़ रही है, कैसे घट रही है, What are their characteristic, या उसके क्या नेचर है या उसके क्या करेक्टरिस्टिक है। सो ये काफ़ी जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये सब चीज़ें जानना। सो इसी चीज़ को वजह से so census of India provide us the information regarding the population of the country. So जो सेंसस ऑफ इंडिया, जो इंडिया का जो सेंसस, जो गणना जो होती है, भारत की जनगणना जिसको हम बोलते हैं, तो एक इसी सो इसी भारत की जनगणना की वजह से वो हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ताकि उससे हमें पता चल जाता है कि किसी पर्टिकुलर एरिया में वो पॉपुलेशन आखिर इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है, अगर डिक्रीज हो रही है तो क्यों हो रही है या इंक्रीज हो रही है क्यों हो रही है। तो इन सब चीज़ें की जो इन्फॉर्मेशन जो हमें मिलती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। देन इसके अलावा से इसी वजह से we are primarily concern with three major question about the population. So population related से मतलब हमारे जो तीन मेजर क्वेश्चन हो जाते हैं जो काफ़ी कंसर्न होते हैं। सो, इसमें पहला होता है पॉपुलेशन का साइज एंड डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब पॉपुलेशन का साइज कितना है या उसका डिस्ट्रीब्यूशन कितना है। सो मीन्स इसका मतलब ये है कि how many people are there and where they located, मतलब वहाँ पर कितने लोग हैं और वहाँ कि कहाँ पर ये लोकेटेड है, मतलब किस जगह पर है। इसके अलावा सेकंड इज पॉपुलेशन ग्रोथ या process of population change. So population growth मतलब कितनी पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है, मतलब कैसे, और जो पॉपुलेशन में जो चेंजेस आ रहा है उसका प्रोसेस क्या है, मतलब process in the sense birth rate, death rate या ऐसे ऐसे और कंपोनेंट उसी के हिसाब से। देन इसके अलावा characteristic of qualities of population, जो पॉपुलेशन की जो करेक्टरिस्टिक या क्वालिटीज़ देखी जाए वो क्या है, like age, sex composition, literacy, man है फीमेल है, कितने मेल है कितने फीमेल है, कितने बच्चे हैं, तो ये इसकी करेक्टरिस्टिक होगी या क्वालिटीज़ होगी। सो एज, सेक्स या लिटरेसी लेवल या ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर देखा जाए, हेल्थ कंडीशन देखा, तो ये सब ये तीन मेजर क्वेश्चन हो जाते हैं जब हम पॉपुलेशन के बारे में देखते हैं। तो सो इंडिया के पॉपुलेशन में देखें तो इंडिया के पॉपुलेशन और साइज और डिस्ट्रीब्यूशन देखें बाई नंबर में, तो इंडिया पॉपुलेशन जो मार्च 2011 से देखा जाए तो मतलब मार्च 2011 से इसे देखते हैं, बिकॉज हमारा जो सेंसस जो होता है इंडिया का सेंसस जिसको भारत की जनगणना बोलते हैं, वो लास्ट मार्च 2011 में होगा। अब मार्च 2011 में होता है और अब जो नेक्स्ट जो सेंसस होने वाला है वो 2021 में होगा, जिसकी, जिसका प्रोसेस अब स्टार्ट हो चुका है। तो अब अगर आप 2021 में इसको देख रहे हैं तो आप नए वाले सेंसस थे इसको सेंसस से इसको रिलेट करते हुए चलना। तो अभी मार्च 2011 वाले वाले सेंसस है तो अभी इस, इसके ही इसकी इन्फॉर्मेशन लेके चलेंगे। सो मार्च 2011 के सेंसस अकॉर्डिंग देखा जाए तो इंडिया में 121 करोड़ पॉपुलेशन है इंडिया की। सो 121 करोड़ पॉइंट मतलब 121 करोड़ साठ, साठ लाख ये इसकी पॉपुलेशन है। सो विच अकाउंट फॉर, तो ये पॉपुलेशन पूरे वर्ल्ड में देखा जाए तो इंडिया की पूरे वर्ल्ड की कितनी पॉपुलेशन बैठती है, 17.5% ये पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन बैठती है। So these 1.2 billion people are unevenly distributed, मतलब ये जो पूरी टोटल है वो अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब ये नहीं है कि किसी सभी पूरे इंडिया में हर जगह पर सेम पॉपुलेशन है। इसी वजह से कहीं किसी ज़्यादा ज़्यादा मतलब यूपी में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो पॉपुलेशन ऐसी देखें सिक्किम में सबसे कम पॉपुलेशन है, तो इसी हिसाब से इसको बोला गया है कि अनइवन अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है अपनी जो पॉपुलेशन। और कंट्री का जो वास्ट एरिया है वो कितना है, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। तो इस पॉइंट को भी याद रखना है, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। सो कंट्री का एरिया देखा जाए तो 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, जो कि पूरे वर्ल्ड से देखा जाए तो कितना परसेंट है, 2.4% ऑफ द वर्ल्ड एरिया का है। सो ये आगे फिगर में दिखाऊंगा पूरे एक इमेज में। सो 2011 का जो सेंटर डेटा था वो रिवील करता है कि उत्तर प्रदेश जो है विद द पॉपुलेशन साइज एक सौ निन्यानवे मिलियन, एक सौ निन्यानवे मतलब उन्नीस करोड़ नब्बे लाख, जो 2011 के सेंसस के हिसाब से उत्तर प्रदेश की इतनी जनसंख्या की जो उसकी पूरे इंडिया का सबसे मोस्ट पॉपुलस स्टेट हो जाता है। जैसे मैं बताया कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन, और ऐसे ही उस हिसाब से देखा जाए सिक्किम में, सिक्किम कंपनी में देखा जाए तो काफ़ी कम है। तो अभी अनइवनली डिस्ट्रीब्यूशन है पॉपुलेशन का, तो ये इसमें बताया गया है। सो, सो एक इमेज में देखा तो पॉपुलेशन चार्ट पता चल जाएगा। So rest of the world का दे रखा है, रेस्ट मतलब पूरे वर्ल्ड में 82% है, तो पूरा जो ये वाला हिस्सा है तो इंडिया की कितने बताए साढ़े सत्रह परसेंट पूरे वर्ल्ड के परसेंट में देखा तो इंडिया की पॉपुलेशन साढ़े सत्रह परसेंट है पूरे वर्ल्ड से कंपेयर करें। ऐसे ही एरिया में 2.4%, सो 2.4%, सो ये इंडिया का शेयर है वर्ल्ड के एरिया और population. So this is, this is population और दिस इज एरिया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन आगे देखें तो उत्तर प्रदेश का account for about 60% of the country's population. So Uttar Pradesh की पॉपुलेशन 19.9 थी, तो जो कि पूरे इंडिया की पॉपुलेशन कितना है 16% है। So on the other hand देखा जाए हिमालय स्टेट जो कि सिक्किम है has the population of just 0.6 million, मतलब सिर्फ 0.6 मिलियन है, पूरा एक मिलियन में नहीं, मतलब 6 लाख लोग हैं पूरे सिक्किम में। और लक्षद्वीप में देखा जाए तो उससे ज़्यादा कम है, लाइफ सिर्फ, सिर्फ कितना चौंसठ हज़ार चार सौ उनतीस लोग सिर्फ लक्षद्वीप में रहते हैं। So almost half of the India's population lives in just 5। और देखा जाए तो इंडिया की जितनी भी हाफ पॉपुलेशन है वो सिर्फ इन 5 स्टेट में रहती है। 5 स्टेट वो कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड आंध्र प्रदेश। सो ये 5 स्टेट हैं जिनमें इंडिया की आधी पॉपुलेशन देखी जाएगी। ऑल्सो द राजस्थान द जो कि एक बिगेस्ट स्टेट है इन टर्म्स ऑफ एरिया, मतलब राजस्थान को देखा जाए, मतलब राजस्थान को देखा जाए एरिया के हिसाब से काफ़ी बड़ा स्टेट है, सबसे बड़ा स्टेट है। बट वहाँ पर जो पॉपुलेशन परसेंटेज है वो 5.5% है, तो वो भी पूरे इंडिया का। तो जो सो ये अनइवन मतलब एरिया ज़्यादा है लेकिन वहाँ पर पॉपुलेशन कम है, तो यही बताया गया है कि अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, जहाँ एरिया ज़्यादा वहाँ पॉपुलेशन कम है, और जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा वहाँ एरिया इतना ज़्यादा एरिया कम है।
सो एक पिक्चर में पता चल जाएगा। सो, ये जो बड़ा साइज दिखाई दे रहा है ये है उत्तर प्रदेश, इसकी 16% है पूरी इंडिया के टोटल पॉपुलेशन से है। बाद में फिर ये महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश। सो यही इसमें देख रहे हैं। सो ये इसमें बताया गया कि distribution of the population. So इस पिक्चर में आप थोड़ा क्लियरली पता चल जाएगा। देन आप देखा जाए इंडिया के पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन में और डेंसिटी के हिसाब से। सो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन तो मैं बता दें, अब डेंसिटी क्या होती है, तो डेंसिटी होती है मतलब किसी एक पर्टिकुलर एरिया में, किसी पर्टिकुलर एरिया में, पर्टिकुलर एरिया में वहाँ पर कितने ज़्यादा लोग रहेंगे। तो सो अगर उस एरिया में सबसे, अगर उस लोग एरिया में सबसे ज़्यादा लोग रहेंगे तो वहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा। अगर उस एरिया में कंपेयर किया जाए तो वहाँ पर दो काफ़ी कम रह रहे हैं, तो उस एरिया की डेंसिटी काफ़ी कम है। सो इसी में ये, यही बताया गया है। सो इसमें देखें तो population density provides a better picture of uneven distribution. जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन को काफ़ी अच्छा तरीके से पिक्चर करता है और शो करता है। सो पॉपुलेशन डेंसिटी कैलकुलेट की जाए तो as the number of the person per unit area, मतलब किसी एरिया में, किसी एक यूनिट एरिया में वहाँ पर पर्सन की जो पॉपुलेशन वहाँ पर कितनी है, सो वही बताया। So India is the one of the mostly most densely populated countries है और पूरे वर्ल्ड में, सॉरी पूरे वर्ल्ड में। सो इसमें यही है कि India one of the most most densely populated countries है पूरे वर्ल्ड में। सो इसके बाद population density of India is the 2011 से हिसाब से देखा जाए तो इंडिया की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है, तीन सौ बयासी पर तीन सौ बयासी है पर स्क्वायर किलोमीटर, मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर है पूरे इंडिया में 382 लोग रहते हैं। ये पूरे इंडिया की है। सो इसको पूरे इंडिया की मानना। सो और इसके अलावा डेंसिटी वेरी फ्रॉम, मतलब डेंसिटी वेरी करती है, लाइक जो बिहार में अगर बिहार की डेंसिटी देखा जाए तो वहाँ पर 11 से 2 लोग रहते हैं पर स्क्वायर एरिया में, मतलब जो कि ओनली 70% पर स्क्वायर किलोमीटर। और अरुणाचल प्रदेश में देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश में सिर्फ 70 लोग रहते हैं पूरे एक किलोमीटर वाले स्क्वायर किलोमीटर वाले एरिया में। सो जहाँ बिहार में 1102 हैं, वहीं अरुणाचल प्रदेश में 70% है। सो ऐसे ही ये जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो काफ़ी अलग तरीके से अनइवनली है। सो इसमें ये बताया। सो ये स्टडी ऑफ द फिगर जो बाद में ये पिक्चर देखेंगे तो उसमें आपको पता और क्लियर हो जाएगा। Then noted the state with population density below the 250 percent per square kilometre, मतलब ये तो अलग उस बुक में दे रखा है तो इसको ज़्यादा देखना नहीं। तो अब देखें तो rugged terrain and unfavourable climatic condition are primarily responsible for the sparse population these area. So इसमें कंडीशन दे रखी है कि जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा होती है तो उनकी कंडीशन अलग है, मतलब अगर वहाँ पर रग्ड एरिया है या अनफेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन तो वहाँ पर पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं हुई। लाइक अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया हो गया या लद्दाख वाला एरिया, तो वहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है और वहाँ पर जो टेरेन है वो भी ऊबड़ खाबड़ है, तो वहाँ पर पॉपुलेशन काफ़ी कम देखने को मिलेगी। सेम एज जो यूपी में देखा जाए तो वहाँ पे की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो काफ़ी अच्छी है और प्लस वहाँ का जो टेरेन है वो काफ़ी प्लेन एरिया है, तो इसी वजह से उन एरिया में पॉपुलेशन डेंसिटी और पॉपुलेशन नंबर बहुत ज़्यादा में देखने को मिलेगा। इसी हिसाब से Assam and most of the peninsular state है मॉडरेट पॉपुलेशन डेंसिटी। इसी हिसाब से असम और प्लस जो पेनिनसुलर स्टेट है वहाँ पर पॉपुलेशन मॉडरेट देखने को मिलेगी, इतने एक्सट्रीम नहीं देखने को मिलेगी जो यूपी, बिहार बाकी वगैरह स्टेट्स में है। सो हिली या dissected and the rocky nature of the terrain and moderate up to low rainfall, shallow and the less fertile soil have influence population and density in these areas. तो जैसे हम बनाया कि वहाँ पर अगर टेरेन अच्छा नहीं होगा या जो क्लाइमेटिक कंडीशन अच्छी नहीं होगी तो वो पॉपुलेशन को इन्फ्लुएंस करती हैं या इफेक्ट डालती हैं। तो ऐसे ही अगर हिली एरिया होगा या रॉकी नेचर वहाँ पर माउंटेन ज़्यादा होंगी या मॉडरेट या वहाँ पर रेन जो रेनफॉल है या मॉडरेट से लो लो होगी, मतलब रेनफॉल इतनी ज़्यादा नहीं होगी, या वहाँ पर जो फर्टाइल जो सॉइल है वो वहाँ पर फर्टाइल ज़्यादा नहीं होगी, तो वो सब चीज़ें ऐसे ऐसे पूरे फैक्टर हैं, पूरे वर्क करते हैं वहाँ की पॉपुलेशन को इन्फ्लुएंस करने के लिए। सो इसी में यही बताया गया है। सो इसमें और देखा जाए नदर्न प्लेन्स है और जो केरला है, जो कि southern Kerala in the south have high to very high population density because the flat plain with fertile soil and abundant rainfall. तो जैसे मैं बताया कि नदर्न प्लेन्स में और जो केरला का साउथ वाला एरिया वहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी क्यों ज़्यादा, बिकॉज वहाँ पर जो सॉइल है वो काफ़ी सॉइल जो वहाँ की जो सॉइल है वो काफ़ी फर्टाइल है और प्लस वहाँ के जो रेनफॉल है वो भी काफ़ी अच्छी है, तो इसी वजह से ये इन एरिया में पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। देन इसके अलावा ये तो दे रखा वैसे बुक में दे रखा है NCERTs में। देन अब देखा जाए पॉपुलेशन ग्रोथ, मतलब पॉपुलेशन ग्रोथ एंड मतलब जो प्रोसेस है पॉपुलेशन जो चेंजेस आते हैं वो उसमें देखेंगे। सो पॉपुलेशन को उसमें बताया गया कि वो एक dynamic phenomenon, dynamic dynamic phenomena वो क्यों बोला है, बिकॉज जो पॉपुलेशन का जो नंबर है कभी घटता बढ़ता रहता है, तो इसी वजह से वो काफ़ी डायनामिक हो जाए। So numbers and distribution and जो कंपोजिशन है पॉपुलेशन है वो कॉन्स्टेंट कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, इसी वजह से उसको डायनेमिक बोला गया है पॉपुलेशन को। So this is the influence of the interaction of the three process. So इनमें तीन प्रोसेस हैं जो इस पॉपुलेशन को चेंज करते रहते हैं, जो कॉन्स्टेंटली चेंजिंग होते हैं, जो इसको डायनेमिक बनाते हैं। लाइक पहला हो गया बर्थ, दूसरा डेथ, तीसरा हो गया माइग्रेशन। मतलब बर्थ रेट अगर ज़्यादा होगी तो वहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, अगर डेथ रेट कम होगी तो वहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, अगर डेथ रेट ज़्यादा हुई तो वो भी पॉपुलेशन पर इफेक्ट करते हैं। देन माइग्रेशन, सो, एक जगह से किसी दूसरे जगह जब लोग जाते हैं तो उस चीज़ को माइग्रेशन बोलते हैं, और प्लस जब दूसरी जगह से वो पहली, पहली जगह पर आते हैं उसको रिवर्स माइग्रेशन बोलते हैं। तो इस पॉइंट को भी याद रखना है, बिकॉज ये कोरोना कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक जब लॉकडाउन वाला पीरियड चला था तो रिवर्स माइग्रेशन वाला पॉइंट काफ़ी न्यूज़ में आया था। तो बिकॉज ये रिवर्स माइग्रेशन स्टार्ट हो गया था, बिकॉज लोग शहर से गांव की तरफ जाने लगे थे, ना कि गांव से शहर। सो उसको बोलते हैं reverse migration. Then population growth में देखा जाए तो growth of population refer to the change in the number of inhabitants of the country और territory during specific period of time. से मतलब एक specific period, specific period of time में उस पॉपुलेशन के नंबर में कुछ चेंजेस आता है या वहाँ रहने वाले लोगों में उनकी संख्या में कुछ चेंजेस आता है, उसको ग्रोथ, पॉपुलेशन ग्रोथ बोला गया। और ये हमारे इंडिया में दस ईयर के मतलब दस ईयर के टाइम पीरियड पर देखा जाता है जब सेंसस होता है। So such a change can be express into two ways. उनको दो तरीके से देखा जाए, in terms of absolute number and, and percentage change. मतलब एब्सोल्यूट नंबर मतलब वहाँ पर कितने लोग आए, लाइक सौ आए हैं, दो सौ आए, तीन सौ आए, तो ये एब्सोल्यूट नंबर। और फिर परसेंटेज वाले मतलब दस परसेंट इंक्रीज हुआ है या बीस परसेंट इंक्रीज हुआ है या तीस परसेंट इंक्रीज, तो ये परसेंटेज के पर चेंज फॉर्म में देखा जाए तो ये दो तरीके से ये पॉपुलेशन ग्रोथ को देखा जाता है। देन अब देखें तो जो absolute number added each year, मतलब जो एब्सोल्यूट नंबर है वो हर साल ऐड होता रहता है या घटता रहता है, and is the magnitude of the increase. So it is obtained by the simply subtracting the earliest population like दो। अब जैसे कि जो अब एब्सोल्यूट नंबर जो आता है तो वो पिछली वाली जो सेंसस जो होता है वहाँ से वहाँ से पिछली वाला सेंसस होता है वहाँ से जो नंबर आता है पॉपुलेशन वहाँ से वहाँ से उसको घटा देते, तो इसी वजह से सबसे करने के बाद तो वो चीज़ें जो आती है वो एब्सोल्यूट नंबर आते हैं। लाइक इसमें दो हज़ार ग्यारह में से दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार एक में से दो हज़ार ग्यारह वाला को नंबर घटाते तो वहाँ से वो एकदम एब्सोल्यूट नंबर आगे निकल के आता। So from the later production, जो लेटर जो पॉपुलेशन होते हैं वहाँ से, so it is refer to a absolute increase. So वहाँ से पता चलता है वो एब्सोल्यूट इंक्रीज हुआ है, मतलब इंडिया में तो हमेशा एब्सोल्यूट इंक्रीज हुआ, तो एब्सोल्यूट इंक्रीज उसमें देखा जाएगा। So the rate और the pace of the population increase is the other important aspect. So जो पॉपुलेशन इंक्रीज है, जो उसका जो किस डायमेंशन से या किस उससे चेंज हो रही है, वो उसका अदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। Like it's thirty then the percent, percent per annum, मतलब एक साल में परसेंट देखा जाए तो एग्जाम्पल है जो एक परसेंट है वो दो परसेंट के उस पर वो एक कहीं किसी एरिया में पॉपुलेशन इंक्रीज तो उसका जो रेट आ जाता है या जो पाता है वो दो परसेंट आ जाता है पर एनम। पर एनम मतलब एक साल का देखते हैं। So that in a given year, so this there was an increase of two percent for every year. तो इसका ये होना कि अगर कहीं पर सौ लोग हैं तो अगले साल वहाँ पर एक सौ दो लोग आए तो, तो वहाँ पर कितने की परसेंट इंक्रीज हुआ, तो वहाँ पर हुआ दो परसेंट की।
तो दो परसेंट के हो गए। तो ऐसे इसमें बताया गया है। Then this is refer to as the annual growth rate. तो उसी टर्म को बोलते हैं एनुअल ग्रोथ रेट। मतलब इंडिया में देखा जाए तो मतलब एक फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकली देखा जाए तो दस परसेंट की एक एनुअल ग्रोथ होती है। दस परसेंट एनुअल ग्रोथ मतलब हर साल दस परसेंट लोग इंक्रीज हो जाते हैं। तो ये एग्जाम्पल है। So India's population has be steadily increase from three sixty one million से लेके, जो कि एक उन्नीस सौ इक्यानवे मतलब छत्तीस करोड़ थी जब उन्नीस सौ इक्यावन के टाइम पर, और अब कितनी होगी एक सौ इक्कीस करोड़ दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के हिसाब से। तो कितनी ज़्यादा इजाफा हुआ है, तो इसी में ये बताया गया है। सो अब ये इसमें देखा चार्ट में देखें तो इसमें बताया, सो उन्नीस सौ इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी, इक्यानवे, दो हज़ार एक, दो हज़ार ग्यारह। तो इसमें बताया तो उन्नीस सौ इक्यानवे जो पॉपुलेशन तीन सौ वो छत्तीस करोड़ थी, तो अब जाके दो हज़ार ग्यारह में कितना हुआ एक सौ इक्कीस करोड़। तो इसमें बता गया। सो एब्सोल्यूट इंक्रीज देखें, मतलब इसमें उन्नीस सौ इक्यावन का मतलब ये उन्नीस सौ इकतालीस से इसमें देखा हो तो इसमें एब्सोल्यूट नंबर हुआ है बयालीस, कितना ये मिलियन में हुआ, मतलब बयालीस मिलियन मतलब चार करोड़। तो एब्सोल्यूट नंबर में अगर इंक्रीज हुआ है तो ये चार करोड़ हुआ उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इकतालीस से यहाँ पर कंपेयर किया है। और एनुअल ग्रोथ देखा जाए कितनी हुई है वन पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो सेम अगर दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार एक से डेटा कंपेयर किया जाए तो एब्सोल्यूट नंबर कितना आता है एक सौ इक्यासी, मतलब अठारह करोड़, मतलब अठारह करोड़ की यहाँ पे इंक्रीज हुई है। और प्लस और परसेंटेज के फॉर्म में देखा जाए तो वन पॉइंट सिक्स फोर की एनुअल ग्रोथ रेट हुई है। तो इसको इस फेज में इसमें बताया गया है इस बहुत ही ईजी लैंग्वेज में। देन और देखें तो टेबल में बताया कि वो इसमें सारे इसमें बताया कि जो मैंने बताया कि उस उसमें कि उनको कंपेयर किया है। सी नाइनटीन फिफ्टी वन का डेटा सिक्सटी सेवेंटी, तो ऐसे दो हज़ार ग्यारह का डेटा इसमें बताया गया। सो सिंस और इसमें बोला है कि जो उन्नीस सौ इक्यासी के बाद से ही how the rate of the growth, जो ग्रोथ रेट है वो स्टार्टेड डिक्लाइन। उन्नीस सौ इक्यासी में जो ग्रोथ रेट थी वो डिक्लाइन हो गई थी gradually, but during this period उस टाइम जब बर्थ रेट था डिक्लाइन ही रैपिडली, बिकॉज ऑफ जो ग्रोथ रेट थी वो डिक्लाइन क्यों नहीं, बिकॉज जो बर्थ रेट था वो डिक्लाइन हो गया था। सो बर्थ रेट डिक्लाइन होगा तो पॉपुलेशन कम होगी। So still the one eighty two million people were added to the total, मतलब बेशक वहाँ पर जो ग्रोथ रेट थी वो बेशक डिक्रीज थी, बट उसके बाद भी अठारह करोड़ लोग भी, जो अठारह करोड़ लोग थे वो एडेड मतलब ऐड हो गए थे पॉपुलेशन में। सो ये, ये अंतर होता है परसेंटेज के फॉर्म में और प्लस एक्चुअल नंबर के फॉर्म में। सो इसमें ये बताना, बताया जा रहा है। So people were added the total population in the nineteen nineties and annual addition larger than ever before. So इसमें ये बताया गया।
सो, इस फॉर्म में देखा जाए 1901 से लेके 2011 का पूरा डाटा देखा है। सो इक्यासी वाला देखा जाए तो इसमें इंक्रीज हुआ, बट जब उसमें एनुअल ग्रोथ रेट देखा जाए तो काफ़ी कम था। सो ये पूरे डेटा में यही देखा है। So it is essential to realise that the India has a very large population. तो इसमें देखा जाता है तो इसमें पता चलता है इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है। When a low annual rate is applied to a very large population it yield a large absolute increase. So जो एनुअल रेट है वो काफ़ी कम होने के बावजूद भी वो जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी और ज़्यादा और इंक्रीज हो रही है, वो भी एब्सोल्यूट इंक्रीज में भी। So when more than a billion people increase event and lower rate the total number being added becomes very large. So बेशक लो रेट होने के बावजूद, मतलब इंडिया में बेशक जो लो, जो रेट है वो लोअर होता है, बट जो नंबर जो ऐड होता है पॉपुलेशन वो और ज़्यादा होते हैं। सो इंडिया का ये अभी केसेस में इसमें बताया गया है। सो इंडिया की जो एनुअल इंक्रीज है, जो पॉपुलेशन देखा जाए, is large enough to the net neutralise effect to the conserve the resources endowment and the environment. मतलब जो इंडिया की जो, जो पॉपुलेशन इंक्रीज होती है वो एकदम न्यूट्रलाइज इफेक्ट डालती है conserve of resources development endowment पर, जो एनवायरनमेंट का जो रिसोर्स है उस पर। सो इसमें ये बताने की कोशिश की गई है। देन आगे इसमें देखें तो the declining trend of the growth rate is indeed a positive indicator of the effort of birth and birth control. मतलब जब किसी पॉपुलेशन में जो ग्रोथ रेट है वो अगर जो डिक्लाइनिंग जो ग्रोथ रेट है उसमें जब डिक्रीजिंग आता है, जो नेगेटिव डिक्लाइनिंग ट्रेंड देखने को मिलता है, मुझसे पता चलता है जो बर्थ कंट्रोल की जो बर्थ कंट्रोल है वो काफ़ी अच्छी तरीके से उसको फॉलो किया जा रहा है, तो वो एक पॉजिटिव इंडिकेटर होता है बर्थ कंट्रोल में। So despite that the total addition to the population base continue to grow, India may overtake China. मतलब इसमें बताया है कि बेशक इसके अलावा जो भी पॉपुलेशन है वो ग्रो कर रही है लगातार, इंडिया की पॉपुलेशन लगातार ग्रो कर रही है, तो ऐसे हिसाब से देखा जाए इंडिया चाइना को 2045 तक पॉपुलेशन के टर्म्स में उसको ओवरटेक कर लेगा। सो अभी चाइना फर्स्ट पर है और इंडिया सेकंड पर है, बट 2045 के बाद इंडिया फर्स्ट पर होगा और चाइना सेकंड पर होगा, तो इसमें यह बताया गया। So China in two to becomes the most population populous country in the world, ये इंडिया के बारे में बोला गया है। सो अब प्रोसेस में देखते हैं जो पॉपुलेशन चेंज जो होता है या जो पॉपुलेशन जो ग्रोथ होती है उसका जो प्रोसेस देखते हैं। सो इसमें बताया कि दे आर मेन थ्री, मतलब तीन मेन प्रोसेस हैं जो पॉपुलेशन को चेंज करते हैं। सो पहला है birth rate, death rate, then migration. So these जो, जो नेचुरल जो इंक्रीज होती है पॉपुलेशन वो is the difference between the birth rate और डेथ रेट। सो जब भी नेट जो कहीं भी इंक्रीज होता है तो बर्थ रेट और प्लस डेथ रेट का जो डिफरेंस आता है वो उसमें आता है। मतलब बर्थ रेट दो है और डेथ रेट एक है, तो प्लस अगर उनका कंपेयर करेंगे तो एक आया, तो मतलब एक इंसान या एक आदमी उसमें ऐड हो रहा है। अगर कहीं बर्थ रेट ज़्यादा, बर्थ रेट कम हो रहा है एक और डेथ रेट ज़्यादा हो दो, तो मतलब एक, तो उसकी पॉपुलेशन, वहाँ की पॉपुलेशन इंक्रीज मतलब डिक्रीज हो रही है एक की, तो यही देखा जाता है इसमें। सो बर्थ रेट के साथ, बर्थ रेट के बारे में देखें तो क्या है, birth rate is the number of the lives birth per thousand person. So मतलब पर थाउजेंड में बर्थ रेट निकलेगा इसमें। सो लिव जो जन्म हो रहा है पर थाउजेंड पर्सन पर एक साल में, उसको जो जो आएगी, जो टर्म्स निकल के आएगा उसको बोला जाएगा birth rate. So it is a major component of the growth. So एक काफ़ी मेजर इंपॉर्टेंट ये फैक्टर होता है, जो कंपोनेंट होता है इंडिया की ग्रोथ, इंडिया की पॉपुलेशन ग्रोथ में, because birth rate has always been higher in than the death. Because India के केस में देखा जाए बर्थ रेट हमेशा ज़्यादा होता है डेथ रेट से, specially in the India's case. So अब नेक्स्ट इसमें देखते हैं डेथ रेट, बर्थ रेट के बारे में देख ले, अब देखते हैं डेथ। सो डेथ रेट क्या है, number of death per thousand person, मतलब एक हज़ार पर्सन पर कितनी डेथ हो रही है एक साल में। सो उसी को पूरे जो निकल के आएगा उसको बोला जाएगा death rate. So the main cause of the rate of the growth of the Indian population has been rapid decline in the death. So India की जो पॉपुलेशन रैपिडली जो इंक्रीज हो रही है तो उसमें मेन मेन पॉइंट ये है कि जो रैपिडली डिक्लाइन जो आ रहा है डेथ रेट में वो है। सो, आदमी कम मर रहे हैं, इसी वजह से इंडिया की पॉपुलेशन ज़्यादा हो रही है, ये इसमें बताया गया है। So till 1980s, high birth rate and declining death rate relate to the large differences between the birth rates and death rate, resulting into the higher rates of population. इसमें यही बताया है कि जो बर्थ रेट है और जो डेथ रेट है उनमें काफ़ी ज़्यादा अंतर देखने के बावजूद, मतलब देखने के बाद ही इंडिया की जो पॉपुलेशन वो काफ़ी रैपिडली इंक्रीज हुई है। So it resulting in higher, higher rates of the population growth. So since 1981 birth rates have also started declining gradually, resulting in a gradual decline in the rate of the population growth. मतलब 1981 के बाद से बर्थ रेट्स में डिक्लाइन देखने को मिला है। सो इसी वजह से जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो थोड़ी कम हुई है, बट वो अभी भी पॉजिटिव में है, नेगेटिव में नहीं आई है। सो अभी भी इंडिया की पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है। देन इसमें देखा जाए सो द थर्ड कंपोनेंट इसको बताया गया माइग्रेशन। पहला बर्थ हो गया, देन डेथ हो गया, third one is migration. So migration क्या होता है? सो माइग्रेशन होता है movement of people across region और टेरिटरी, मतलब किसी एक जगह से दूसरे जगह तक जो इंसान जो जाते हैं, जो लोग जाते हैं, उसको माइग्रेशन बोलते हैं। सो अक्रॉस द रीजन, पूरे रीजन में देखा जाए। So migration can be internal. So जो माइग्रेशन जो होता है वो इंटरनल भी हो सकता है, जो विद इन कंट्री, जो कंट्री के अंदर, और प्लस वो इंटरनेशनल होता है जो कंट्री, एक कंट्री से दूसरे कंट्री के अंदर। विद इन इंटरनल मतलब मैं किसी स्टेट से दूसरे स्टेट गए या किसी एक सिटी से दूसरे सिटी गए तो उसको इंटरनल बोला है। और एक्सटर्नल इंटरनेशनल बोला है कि मतलब इंडिया से जो बाहर लोग जाते हैं काम करने या जॉब के सिलसिले में या रहने, तो उसको इंटरनेशनल बोला गया है। So internal migration does not change the size of the population. So जो इंटरनल माइग्रेशन होता है, इसमें बताया गया जो इंटरनल माइग्रेशन होता है वो पॉपुलेशन की साइज को चेंज नहीं करता, बिकॉज जो माइग्रेशन हो रहा है वो इंटरनली हो रहा है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट या एक सिटी से दूसरे सिटी, तो वो है तो इंडिया के अंदर, तो इसी वजह से जो पॉपुलेशन है उसके नंबर में कोई भी चेंज हो रहा नहीं हो रहा। But influence of the distribution of population within the nation, but जो इन्फ्लुएंस वाले डिस्ट्रीब्यूशन, जो पॉपुलेशन है जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें जरूर चेंज आना है, इसी वजह से अनइवन भी डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, उसमें जरूर चेंज आ रहा है। So migration play significant very significant role in changing the composition and distribution. So इसी वजह से जो माइग्रेशन है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जो पॉपुलेशन की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें। देन अब इसमें और देखा जाए इंडिया में देखा जाए तो most migration have been from rural to area. तो मोस्टली जो माइग्रेशन होता है इंडिया में वो रूरल एरिया से अर्बन एरियाज में होता है। लाइक गांव से सिटी के सिटी की तरफ माइग्रेशन इसमें स्पेशली देखा जाता है, बिकॉज रूरल से अर्बन एरिया की तरफ, because because the push factor in the rural area, जो रूरल एरिया में जो पुश फैक्टर है वो वर्क करते हैं। Push factor in in the sense मतलब वहाँ पर जॉब नहीं है, रिसोर्सेज की कमी है, प्लस जो वहाँ पर जो और जो वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उतना अच्छा नहीं है, तो वो ये सारे जो फैक्टर हैं वो पुश फैक्टर की तरह वहाँ पर रूरल एरिया में वर्क कर रहे हैं। So these are the adverse condition of the poverty and unemployment. So इसी वजह से वहाँ पर पॉवर्टी ज़्यादा होगी और अनएम्प्लॉयमेंट है वहाँ पर और ज़्यादा होगी रूरल एरिया में, तो ये सब पुश फैक्टर की तरह वहाँ पर वो वर्क कर रहे हैं। So in the rural area and the pull factor, pull factor कहाँ होंगे, जहाँ पर वो सिटी की तरफ जा रहे हैं, मतलब वहाँ पर पॉवर्टी नहीं होगी, वहाँ पर रिसोर्सेज ज़्यादा होंगे, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा होगा, वहाँ पर जॉब होगी, मतलब जॉब मतलब वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होगी, तो वो पुल फैक्टर मतलब वो अपनी तरफ खींच रहे हैं, पुल कर रहे हैं। और जो पुश हो रहे हैं मतलब गांव में जो रूरल एरिया वो पुश कर रहे हैं, मतलब वहाँ से निकलो और सिटी वाले यहाँ अपनी तरफ खींच रहा है, मतलब यहाँ पर आओ, तो पुश पुल ये हो गया। पुश मीन्स रूरल एरियाज में और पुल फैक्टर वो अर्बन एरियाज में। So migration is an important determinant of the population change. So इसी वजह से माइग्रेशन है वो काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है और इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है पॉपुलेशन चेंजेस में। सो, इसके बाद it changes not only the population size but also the population composition. So इसी वजह से जो माइग्रेशन है वो पॉपुलेशन साइज है वो तो चेंज चेंज तो होता है, बट ऑल्सो इसके अलावा पॉपुलेशन जो कंपोजिशन है अर्बन और रूरल एरियाज में वो भी चेंज करता है। मतलब रूरल वाली पॉपुलेशन अर्बन में पहुंच जाती है, तो इसी वजह से जो रूरल की जो पॉपुलेशन वो कम हो जाती है। सो कंपोजिशन अर्बन और प्लस रूरल की जो पॉपुलेशन वो भी चेंज होता है, लाइक एजेस के फॉर्म हो जाता है या जो सेक्स कंपोजिशन है वो भी चेंजेस होने लगते हैं।
तो ये इसमें बताया गया है। देन अब आगे और देखें तो इंडिया में जो रूरल अर्बन माइग्रेशन होता है has resulted in the steady increase the percentage of the population in cities. So इसी वजह से जब सो जो रूरल अर्बन माइग्रेशन होता है इसी वजह से जो सिटीज़ में जो पॉपुलेशन होता है वो रैपिडली इंक्रीज हो जाती है सिटीज़ में और टाउन्स में। So the urban population has increase by seven point seventeen point two nine percent of the total population in 1952 से, मतलब इसमें बताया जो उन्नीस सौ इक्यानवे जो अर्बन पॉपुलेशन कितनी थी, सत्रह परसेंट टू नाइन थी, वो अब दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से देखा जाए तो इकतीस परसेंट है। मतलब इक्यावन में जो सत्तर परसेंट थी अर्बन पॉपुलेशन, अब जाके कितनी होगी, इकतीस परसेंट। तो इस हिसाब से इन जो दो नंबर्स में जो रोल जिसने सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया वो है माइग्रेशन ने किया है, बिकॉज वो पुल जो पुश और पुल फैक्टर वहाँ पर वर्क कर रहे थे। So there has been a significant increase in the number of millions plus cities. So million plus cities में भी इंक्रीज देखने को मिला है, जो 35 से लेके 50 थी in just one decade, that is 2011 से देखे मिलियंस प्लस प्लस सिटीज़ में। सो इन सिटीज़ में भी नंबर, इन सिटीज़ के नंबर में भी देखने को चेंजेस मिला है। तो अब एज कंपोजिशन देखें, सो पॉपुलेशन हम देख लिया किस एरिया में, अब उस एरिया में जो पॉपुलेशन है वो किस एजेस में है, लाइक वो कम उम्र की है या ज़्यादा उम्र की है, ओल्ड है, यंग है, बच्चे हैं, बूढ़े, तो उसमें आप ये देखते हैं। So the age composition of the population refer to the number of people in different age group. मतलब किसी पॉपुलेशन में, किसी पर्टिकुलर एरिया में जो डिफरेंट एज ग्रुप के पीपल हैं पूरी कंट्री में, वो देखें। So it is one of the most basic characteristic of the population. So वो काफ़ी मोस्ट बेसिक है, बेसिक इसमें बोला है। So it is too important at degree a percent age influence and what is need by does. और ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है because particular age different people हैं, वो मतलब जो बच्चा होगा उसकी डिमांड अलग होगी, उसकी ज़रूरतें अलग होगी, जो यंग होगा उसकी ज़रूरतें अलग होंगी, उसकी डिमांड अलग होगी। तो इसमें ये इससे इसी वजह से वहाँ पर ये चीज़ें जानना, जानने को मिलती हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग और ज़्यादा होती है समझने। और so consequently the number and the percentage of the population found within the children, working age and age group are notable determinants of the population social and economic structure. So in age की वजह से लाइक चिल्ड्रन या वर्किंग एज या एज ग्रुप है, वहाँ से उस पॉपुलेशन का जो social and plus economic structure देखने को पता चलता है, तो इसमें बताया गया है। सो, आगे इसमें देखा जाए, so the population of the nation is generally group in the three broad category. So age के हिसाब से देखा जाए तो अपनी जो इंडिया की जो पॉपुलेशन को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। सो, पहला है चिल्ड्रन, जो जनरली पंद्रह साल तक के, पंद्रह से साल नीचे तक के, उनको चिल्ड्रन बोला जाए। So they are economically unproductive, मतलब अनप्रोडक्टिव मतलब इसे अभी, मतलब अभी उनकी वजह से नेशन में या उनकी जी, नेशन की जीडीपी में कोई भी वो, वो कंट्रीब्यूट नहीं कर, मतलब वो अनप्रोडक्टिव है, कोई भी चीज़ें प्रोड्यूस नहीं कर रहे। So need to be provided with food, उनको किस चीज़ की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, food, cloth, education, medical care. तो ये अभी बिल्कुल अनप्रोडक्टिव है, उनके ऊपर खर्चा करने वाला चीज़ है।
Then second group is working age, जो कि 15 से लेके 59 ईयर्स तक के लोगों को उनमें वर्किंग एज की ग्रुप में डाला है। So they are economically productive है, मतलब इकोनॉमिक प्रोडक्टिव मतलब वहाँ से वो कंट्रीज़ की जीडीपी में प्रोड्यूस मतलब उनको शेयर करेंगे, मतलब करेंगे। वो इकोनॉमिक प्रोडक्टिव मतलब वो पैसा कमाएँगे तो पैसा कमाएँगे तो वो इंडिया की, इंडिया की जीडीपी में वो कंट्रीब्यूट करेंगे। सो बायोलॉजिकली रिप्रोडक्टिव भी हैं, बायोलॉजिकल रिप्रोडक्टिव मतलब उनकी वजह से पॉपुलेशन में चेंजेस आने को देखने को मिलेंगे, पॉपुलेशन में चेंजेस देखने को मिलेंगे। So they compromise the working population, also compromise the working population, वहाँ से भी वर्किंग पॉपुलेशन में कंप्रोमाइज देखने, मतलब सभी के सभी जो भी इस ग्रुप में एज ग्रुप में आएँगे तो सभी के सभी वो कमाने वाले तो नहीं होंगे या वर्किंग पीपल तो नहीं होंगे, तो इसी वजह से उसमें वर्किंग कंप्रोमाइज देखने को मिलेगा। Then third one is age जो होती है वो अबव द 59 ईयर्स, मतलब 59 ईयर्स से ज़्यादा के लोग इसमें देखने को। So they are economically productive तो हैं but they may have retired, मतलब इकोनॉमिक रिटायर्ड तो हैं बट अब वो रिटायर हो चुके हैं, इस फॉर्म में इस एज में आ चुके हैं, आ चुके हैं, तो अब इतने ज़्यादा इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव मतलब सभी नहीं होते, लाइक जो कुछ लोग होते हैं वो रिटायर्ड की एज में आ जाते हैं। So they may be working voluntary, मतलब वो वर्क, वॉलेंट्री वर्क करेंगे but they are not able available for employment through the recruitment. So वो वॉलेंटरीली तो वर्क कर सकते हैं बट एज ए रिक्रूटमेंट की तरह वो एम्प्लॉयमेंट नहीं ले सकते। So the percentage of children and the age effect of the dependency, so जो परसेंट चिल्ड्रन का परसेंटेज देखा जाए या, या जो एज इफेक्ट देखा जाए dependency ratio, because these groups are not producer. So इनका जो इफेक्ट आता है डिपेंडेंसी रेशो होता है वो बिकॉज इस वजह से होता है बिकॉज जो ये जो एज ग्रुप है चिल्ड्रन वाला वो कोई प्रोड्यूसर नहीं है। So the proportion of the three group in India's population is already presented in the 6.5 figure, मतलब नेक्स्ट फिगर में इसको देखने को मिलेगा इस, इस एज ग्रुप के। सो सबसे ज़्यादा देखा जाए एडल्ट लोगों की पॉपुलेशन का जो कैटेगरी है वो काफ़ी ज़्यादा है, जो 58% है, और जो चिल्ड्रन का वो 34% है, और जो एजेड पीपल हैं उनका सबसे कम है। मतलब बच्चे वो हैं वो सेकंड नंबर पे, चिल्ड्रन हो गए, एडल्ट एंड एजेड, ये सेकंड पोजीशन, एजेड सब ओल्ड कर लेना, ओल्ड वाला, तो ये हो गया फर्स्ट और ये हो थर्ड। तो जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद चिल्ड्रन में वो दूसरे नंबर पे है, देन थर्ड नंबर जो एज्ड पीपल हैं, जो एजेड पीपल हैं वो हैं। तो इसमें ये बताया गया, एज कंपोजिशन बताया गया इसमें इंडिया की। अब सेक्स रेशो में देखा जाए, मतलब अब इसमें एज तो देख ले, अब उस एज में कितने मेल हैं और कितने फीमेल हैं, अब इसमें पता करते हैं। So the sex ratio is defined as the number of female पर 100। तो सेक्स रेशो, जब सेक्स रेशो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, सेक्स रेशो उसको डिफाइन करेंगे तो कैसे डिफाइन करेंगे, मतलब हज़ार आदमी पर, मतलब हज़ार मेल्स पर, थाउजेंड मेल्स पर फीमेल्स कितनी हो आ रही हैं, आ रही हैं। So number of the females पर थाउजेंड मेल्स, उसी के हिसाब से वहाँ पर सेक्स को, सेक्स रेशो वो पता चलेगा पूरे population. So this information is important for social indicator, मतलब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, सोशल इंडिकेटर होती है सोसाइटी के लिए, To measure the extent of the equality, मतलब वहाँ पर इक्वलिटी पता करने के लिए between the males and females. So males and females के बीच में इक्वलिटी पता करने के लिए सोसाइटी के लिए और बाकी अदर चीज़ों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है। So the sex ratio in the country has always remained unfavourable. So India के परसेप्शन या इंडिया में ऑलवेज देखा गया है जो सेक्स रेशो है, जो सेक्स रेशो है वो काफ़ी अनफेवरेबल है, मतलब कम ही रहा है सेक्स रेशो, जो एकदम अनफेवरेबल रहा है इंडिया में, इसमें ये बताया गया। सो इस पिक्चर में आपको क्लियर पता चल जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे जो सेक्स रेशो था वो नाइनटीन फोर्टी सिक्स था, मतलब उन्नीस सौ छियालीस था, मतलब नाइन नौ सौ छियालीस था पर थाउजेंड, ये दिया रखा है। सो बाद में फिर ये कम हुआ, फिर और ज़्यादा कम हुआ, फिर थोड़ा इंक्रीज हुआ, फिर थोड़ा कम हुआ, फिर इंक्रीज हुआ, अब जाके दो हज़ार ग्यारह में कितना सेक्स रेशो है उन्नीस सौ तैंतालीस। सो कंपेयर किया जाए उन्नीस सौ इक्यासी इक्यावन के हिसाब से तो ये अभी काफ़ी कम है, मतलब बिकॉज उन्नीस सौ इक्यावन से कंपेयर किया तो ऐसा लगता है कि इन, इन, कुछ इंक्रीज हुआ नहीं बल्कि डिक्रीज हो गया तीन पॉइंट। तो इसमें ये बताया गया है। तो सेक्स रेशो इंडिया की कंडीशन, इंडिया के परसेप्शन में देखा जाए तो काफ़ी अनफेवरेबल है। सो, अब इसके बाद देखते हैं literacy rate. So male female वाला एज वाला देख लिया, अब लिटरेसी रेट देखते हैं हम कितने लोग पढ़े लिखे हैं कितने नहीं हैं। सो लिटरेसी देखा जाए तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वालिटी हो जाती है पॉपुलेशन में, बिकॉज उसी से उसी के साथ पता चलता है कितने लोग पढ़े लिखे हैं, उसी के हिसाब से वो लोग एम्प्लॉयमेंट जनरेट करते हैं, एम्प्लॉयमेंट उनको मिलता है। So obviously only an inform and educated citizen can make intelligent. इसमें बोलता है कि इन्फॉर्म्ड एंड एजुकेटेड सिटीजन होते हैं वो काफ़ी इंटेलिजेंट, मतलब इन्फॉर्म भी बोला गया ना कि अनएजुकेटेड बोला गया। So informed and plus educated citizen can make intelligent choice and undertake research and development for project, development project. So इसके लिए इसी वजह से लिटरेसी इसमें इंपॉर्टेंट बताई गई है। So low levels of literacy, literacy are serious obstacle for economic improvement. So जहाँ लिटरेसी रेट काफ़ी कम होगी तो वो इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट में या सोसाइटी की, की इम्प्रूवमेंट में वो एक, एक मतलब एक ब्रेकर की तरह काम करेगा, ऑब्स्टेकल की तरह वो काम करता है लो लिटरेसी रेट। सो दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के हिसाब से देखा जाए, ए पर्सन एज सेवन ईयर्स जिसकी साल एंड अबव है उससे ज़्यादा है, can read and write with understanding in language. तो जो जो पर्सन जो सात साल है या सात साल से ज़्यादा है उसको पढ़ना और लिखना आना चाहिए with understanding in any language is treated as literate. तो उसकी ये लिटरेट लिटरेसी की फॉर्म दे रखी है, डेफिनेशन इसमें दे रखी है, तो इस चीज़ को भी आप याद रख लेना। दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के हिसाब से इसमें दे रखी है लिटरेसी की definition. So there has been a steady improvement in the literacy. So अगर बाकी दो, बाकी जो सेंसस के हिसाब से देखा जाए तो जो लिटरेसी के जो रेट है वो उनमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिले, इंक्रीज होता है देखा rate. So literacy level in the India. So literacy rate rate जो है कंट्रीज में 2011 के हिसाब से देख, सेंसस के हिसाब से देखा जाए तो 73% जो लोग हैं पूरे इंडिया में वो लिटरे वो लिटरेट हैं, वो मतलब मतलब पढ़ सकते हैं और लिख सकते हैं। So 73% people of the India are literate and 80.9% जो मेल हैं पूरे परसेंट, मतलब इस 73% में से 80% जो मेल हैं वो लिटरेट हैं। अब जो इनमें से और 64.6% फीमेल है वो फीमेल वो लिटरेट हैं, लिटरेट हैं। सो इसमें ये बताएगा, तो ये डाटा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जा रहा है बिकॉज ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखना। देन अब ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर देखते हैं, मतलब जो जिस जॉब स्ट्रक्चर, मतलब किसकी जॉब किस तरीके की है, वो लेबर जॉब है या डेस्क जॉब है या किस टाइप की जॉब है। तो the percentage of the population that is economically active is an important index of development. जो जो पॉपुलेशन है जो इकोनॉमिकली एक्टिव है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंडेक्स बन जाता है डेवलपमेंट में, बिकॉज वो उसी हिसाब से इंडिया की जो नेशन का जो डेवलपमेंट डेवलपमेंट है उस हिसाब से वो कंट्रीब्यूट करना है। So distribution of the population according to different types of occupation. So जो पॉपुलेशन जो डिफरेंट पॉपुलेशन डिफरेंट टाइप की तरीके से जो डिफरेंट टाइप की ऑक्यूपेशन उनके होती है तो वो उसी हिसाब से कंट्रीब्यूट करता है। सो सो उनके हिसाब से is refer to as the occupation structure. तो इस हिसाब से अलग अलग ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर उसमें दिया है। So an enormous variety of occupation are found in any country. So काफ़ी तरीके की वेराइटीज जो ऑक्यूपेशन में देखी जाते हैं अलग अलग कंट्रीज में देखी जाते हैं। So occupation like generally classified as primary, secondary and tertiary. तो इस जो ऑक्यूपेशन को तीन भाग में, तीन टाइप में डिवाइड करें, like primary, secondary and tertiary, इन डिवाइड में किया गया। सो प्राइमरी में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ आती हैं, जो agriculture, animal husbandry, husbandry, forestry, fishing, mining and quarrying. तो इन सब सेक्टर में जो लोग काम कर रहे हैं तो वो प्राइमरी एक्टिविटीज़ में या प्राइमरी वाले फॉर्म में आएंगे। सो अब सेकेंडरी वाले में देखें तो सेकेंडरी वाले कौन होते हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में हो, जो बिल्डिंग इंडस्ट्री में या कंस्ट्रक्शन वर्क में हो, तो वो सेकेंडरी उनकी एक्टिविटीज़ में आएंगे। देन टर्सरी वाली देखा जाए तो टर्सरी वाले में कौन आता है, जो ट्रांसपोर्ट वाले में हो या जो कम्युनिकेशन वाले में हो, कॉमर्स इंडस्ट्री, एडमिनिस्ट्रेशन वाले में हो या अदर सर्विस वाले में हो, तो एडमिनिस्ट्रेशन वाले होते हैं वो कौन से होते हैं, टर्सरी वाले। तो इन तीनों की अलग अलग डेफिनेशन होंगे। So the proportion of the people working in different different activities varies in developed and developing countries. उसमें दे रखा है जो डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं तो उनमें जो अलग अलग तरह जो प्रोपोर्शन है, जो पीपल जो वर्क करते हैं उनका पॉपुलेशन प्रोपोर्शन है वो अलग अलग होता है। मतलब डिफरेंट जो डेवलप्ड कंट्री में जो प्रोपोर्शन है वो काफ़ी ज़्यादा होगा, मतलब वेरीज करेगा डिफरेंट अलग अलग कंट्रीज में। डेवलप्ड कंट्रीज में अलग होगा, डेवलपिंग कंट्रीज में अलग होगा। और इंडिया जो अपनी कंट्रीज है वो अपनी इंडिया जो कंट्रीज है अपनी कौन सी है, वो है डेवलपिंग कंट्रीज। सो इस चीज़ को भी आप याद रखना। सो डेवलप नेशन में देखा जाए हाई प्रोपोर्शन होता है पीपल का जो सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व ज़्यादा होते हैं। तो डेवलप कंट्रीज़ में देखा जाए तो वहाँ के लोग सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। और डेवलपिंग कंट्रीज़ में देखा जाए तो हाई प्रोपोर्शन कहाँ पर ज़्यादा होता है, वर्क कोई काम है वो प्राइमरी सेक्टर में या प्राइमरी एक्टिविटीज़ में ज़्यादा होते हैं, एग्रीकल्चर वाले एरिया में हो गया। सो इसी वजह से इंडिया जो about 64% of the population engage in only agriculture. इसी वजह से बिकॉज इंडिया की जो 64% है वो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर में ही इंगेज है। इसी वजह से इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो मोस्टली प्राइमरी सेक्टर, प्राइमरी एक्टिविटीज़ में इंगेज है। So proportion of the population depended on secondary and tertiary sector is about 13 और 20। सो जो इंडिया की पॉपुलेशन है जो सेकेंडरी और टर्सरी में कितना है, 13 और 20% है, ये इसमें बताया गया है। सो इसी हिसाब से so there are has been occupational shift in favour of secondary and tertiary sector because growing industries, industrialisation, urbanisation in recent time. But अब जो, जो इनमें जो डेटा आया है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर में वो काफ़ी फेवरेबल है, बिकॉज जो इंडर, इंडस, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हुआ इंड-, इंडिया में या जो अर्बनाइजेशन जो हो रहा है इंडिया में वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ। इसी वजह से जो, जो पॉपुल-, ऑक्यूपेशनल जो स्ट्रक्चर है, जो टर्सरी सेकेंड, जो सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर का जो नंबर है, जो परसेंटेज है, जो इंगेज है, वो इंक्रीज हुई है इसी हिसाब से because of the industrialisation and the urbanisation in India. तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। देन अब किस पॉपुलेशन की हेल्थ भी अच्छी होनी चाहिए, ये सब चीज़ें हो तो health is the important component of the population composition which because which it affect the process of development. Because अगर हेल्थ अच्छी होगी तो उस नेशन के डेवलपमेंट में काफ़ी अच्छा पुश मिलेगा। अगर हेल्थ अच्छी ना होगी थी तो वो उस नेशन के डेवलपमेंट में थोड़ा ऑब्स्टेकल क्रिएट होंगे। So sustain effort of government programme have resisted significant improvement in the health condition of the Indian population. So government के ऐसे काफ़ी सारे प्रोग्राम होते हैं जो वो पॉपुलेशन के लिए, जो पॉपुलेशन की जो हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा चलाए जाते हैं ताकि जो हेल्थ कंडीशन रहे वो काफ़ी ठीक रहे उनकी इंप्रूवमेंट के लिए। लाइक, लाइक जो डेथ रेट है वो काफ़ी इंडिया में डिक्लाइन हुआ है 25% फ्रॉम द 25 पर थाउजेंड। सो अगर थाउजेंड में देखा जाए तो 25 इतना डिक्लाइन हो गया डेथ रेट, मतलब इंडिया के डेथ रेट में कमी आई है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इंडिया के हेल्थ में जो गवर्नमेंट जो, जो एक्सपेंडिचर कर रही है ठीक कर रही है, मतलब वो उसके इंडिया की पॉपुलेशन की हेल्थ को थोड़ा ठीक कर, इसी वजह से जो डेथ रेट है, डेथ रेट है वो काफ़ी कम हुआ है। सो डेथ रेट जो दो हज़ार, जो उन्नीस सौ इक्यानवे देखा जाए जो 25% था वो अब 2011 में कितना है, 7.2% है। तो इसी वजह से देखा जाता है सो गवर्नमेंट हेल्थ एक्सपेंडिचर इस वजह से इतना ज़्यादा करती है। और जब लाइफ, लाइफ एक्सपेंडिचर देखा जाए, लाइफ एक्सपेंडिचर मतलब कौन, मतलब आदमी की जो जीने की जो एज जो होती है, जो साल होते हैं वो कितना ज़्यादा है। सो लाइफ एक्सपेंसी देखा जाए 1991 में कितना था, 36 साल से जो अब 2012 में कितना हुआ है, 67 साल। तो वो भी लाइफ एक्सपेंसी भी बढ़ी है इंडिया में। तो इस चीज़ से पता चलता है वहाँ पर हेल्थ के कितने सारे प्रोग्राम चल रहे हैं।
So the substantial improvement is the result of many factor including improvement in public health, prevention of infection disease, application of modern medical practice and diagnosis and treatment. तो ये जो चीज़ें फैक्टर जो इंक्रीज हुए, जो मैं जो डेटा जो आ रहा है निकल के, जिसमें डेथ रेट कम हुआ है, जो लाइफ एक्सपेंस एक्सपेक्टेंसी है वो काफ़ी इंक्रीज हुई है, तो ये सब होते हैं जो उनकी पब्लिक हेल्थ पर ज़्यादा फोकस करते हैं तब होता है, ये जो डिसीज़ है उन पर ज़्यादा वो उनको प्रिवेंट करते हैं तब होता है, या जो मॉडर्न मेडिकल प्रैक्टिस है उनमें ज़्यादा फोकस करते हैं, तो ये सारे फैक्टर तभी वर्क करते हैं। सो, इसके अलावा despite considerable achievement the health situation is matter of the major concern of India. जो हेल्थ सिचुएशन ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी जो हेल्थ सिचुएशन है इंडिया में वो काफ़ी मेजर है और अभी भी कंसर्न पर है, सो कंसर्न है। So the per capita calorie consumption देखा जाए इंडिया में वो काफ़ी कम है जो रिकमेंडेबल लेवल जो दे रखे हैं उसके हिसाब से। एंड जो माल न्यूट्रिशन जो देखा जाए लार्ज परसेंटेज एरिया में अपनी पॉपुलेशन में देखा जाए वो काफ़ी ज़्यादा है। सो, अभी भी इंडिया के पॉपुलेशन के हिसाब से वो जो डेटा है वो अभी इतना फेवरेबल नहीं है। सो, इसमें ये बताने की कोशिश की गई है। सो, इसके अलावा सेफ ड्रिंकिंग वाटर मतलब पानी की फैसिलिटी, सेफ ड्रिंकिंग वाटर जो होती है पानी की फैसिलिटी लाइक, इसके अलावा basic sanita-, sanitation amenities are available to only one third of the rural population. So India में देखा जाए रूरल पॉपुलेशन है उसको, रूरल पॉपुलेशन जो वन थर्ड है उसको ही सिर्फ रूरल जो उसको ही सेफ ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटीज़ है और प्लस उसको बेसिक सैनिटेशन है उसको प्रोवाइड है सिर्फ वन थर्ड पॉपुलेशन को। So these problem need to be tackle through an appropriate population policy. So जितने भी जो ऑब्स्टेकल हैं या जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उसको टैकल करना पड़ेगा किसी एक पॉपुलेशन पॉलिसी की वजह से वजह से। देन अब इसमें आगे देखते हैं एडोलसेंट पॉपुलेशन। जो एडोलसेंट पॉपुलेशन होती है वो क्या होती है। सो इसमें, इसमें देखा जाए the most significant feature of the Indian population is the size of adolescent population. So India की पॉपुलेशन का एक स्पेशल फीचर देखें तो इंडिया की पॉपुलेशन ये कि जो इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसमें सबसे ज़्यादा बड़ा साइज है एडोलसेंट पॉपुलेशन, जो वर्किंग एज ग्रुप है। सो एडल्ट मतलब किशोर अवस्था जिसको बोला है बोलते हैं। So it constitute one fifth of the total population of the, और इसकी जो एरिया इसका जो साइज देखा जाए पूरे पॉपुलेशन के वन फिफ्थ है। सो, मतलब बीस परसेंट देखा जाए तो बीस percent. So adolescent are generally adolescent को कितना में उनको एडोलसेंट किशोर अवस्था जिसको बोला है वो जनरली क्या होते हैं दस से लेके उन्नीस साल तक के बीच में जितने भी पॉपुलेशन है उसको बोला गया adolescent. So they are the most important resource for the future because आगे जाके इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करेंगे, इसी वजह से इसको काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स बोला गया। सो न्यूट्रिशन रिक्वायर्ड होता है इन सब एडोलसेंट को like higher than the those of normal child, मतलब नॉर्मल चाइल्ड के नॉर्मल चाइल्ड से कंपेयर किया जाए या एडल्ट से कंपेयर किया जाए तो इस एडोलसेंट एज ग्रुप को काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है। सो अगर, अगर प्योर न्यूट्रिशन होगा can lead it can lead to deficiency and stunted. So pure poor nutrition की वजह से इन सबको डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम आएगी, लाइक स्टंटेड की स्टंटेड ग्रोथ, इस सब की प्रॉब्लम आएगी। But in India diet available to adolescent is inadequate in all nutrient. But India में देखा जाए जो डाइट की जो अवेलेबिलिटी है जो एडोलेसेंट के लिए वो इनएडुकेटेड है, मतलब पूरी मतलब पूरी एडुकेट नहीं, इनएडुकेटेड, कुछ कमी है पूरे ऑल न्यूट्रिएंट्स में देखा जाए। So all the a large number of adolescent girl, मतलब गर्ल्स के जो देखा जाए एडोलेसेंट जो गर्ल्स है 10 से 19 साल के बीच में जो गर्ल्स आती हैं वो सफ़र कर रही हैं एनीमिया। एनीमिया मतलब जो खून की जो कमी होती है, जो रेड सेल्स होते हैं उनकी कमी होती है। सो बिकॉज सो इस ये वो इतने एज की जो जो एडोलेसेंट जो गर्ल हैं वो एनीमिया का एनीमिया से सफ़र कर रहे हैं। So their problem have so far not received adequate attention in the process of development. So इनकी जो प्रॉब्लम है अभी तक कोई भी ऐसे एडुकेट ऐसे अटेंशन अभी इनको देखने को मिलेंगे नहीं मिली, और ना ही ऐसा कुछ डेवलपमेंट प्रोसेस अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, और कुछ हुए हैं तो उनमें ऐसा अच्छा रिजल्ट देखने को मिले नहीं मिला है। सो द एडोलेसेंट गर्ल जो have to sensitize to the problem और दे कन्फ्रंट कन्फ्रंट। सो उनको जो प्रॉब्लम है जो एडोलेसेंट गर्ल की, उनको थोड़ा सेंसिटाइज करना पड़ेगा, उनकी जो प्रॉब्लम उनको तो और तरीके से थोड़ा और चेंजेस में देखने पड़ेंगे। देन इसके अलावा जो अवेयरनेस जो है among them can be improve through the spread of literacy and education. So इनके बीच में जो अवेयरनेस है उसको इंक्रीज करने के लिए जो जो लिटरेसी है, जो एजुकेशन है, और ज़्यादा इसकी और ज़्यादा इंक्रीज करना पड़ेगा ताकि उनके बीच में अवेयरनेस और ज़्यादा आए। देन अब इसमें देखते हैं national population policy. So India की नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी जो 2000 में स्टार्ट हुई थी, पर उससे पहले कुछ और भी डेटा है। So recognize that the planning of families would improve individual health and welfare. So इसमें देखा जाए जो फैमिली प्लानिंग जो होती है, जो फैमिली प्लानिंग अगर ठीक से होगी तो फैमिली प्लानिंग पर ना ही कोई इकोनॉमिक बर्डन आएगा, ना ही कोई ज़्यादा हेल्थ इशूज़ देखने को मिलेंगे। बट सो इसी इसमें देखा गया कि it improve the individual health plus welfare. So government of India initiated comprehensive family planning programme in 1952। So government government जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो 1952 में एक फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम लेके आई, एक comprehensive family planning planning programme. So the family welfare programme has sought to promote, मतलब एक क्या क्या चीज़ प्रमोट करती है, रेस्पॉन्सिबल एंड प्लान पेरेंटहुड, मतलब मतलब एक रेस्पॉन्सिबल और प्लान पेरेंटहुड होना चाहिए, उसको प्रमोट कर, करती है। देन वॉलेंट्री बेसिस पर ये सब चीज़ें स्टार्ट होने को स्टार्ट हुई थी वॉलेंट्री। बट इसके बाद 2000 में नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी स्टार्ट हुई थी, जो इन सब जितने भी एफर्ट्स अब तक दिए गए थे उसका एक पूरा ये था, जितने आज तक एफर्ट हुए थे उसका ये पूरा वो सब्जुएट किए जाए, कमीशन किया जाए, तो वो पूरा बाद में निकल के आते हैं नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी। सो इस नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी, सॉरी पॉलिसी जिसको एनपीपी 2000 बोला गया, तो it provide a policy framework for imparting free and compulsory school education for up to 14 years of age. मतलब इसमें ये दिया गया था कि जो स्कूल एजुकेशन को कंपलसरी उसको बनाया गया था जो 14 साल तक के बच्चों के लिए। Then reducing infant mortality rate, और जो जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट था उसको भी कम करना था, लाइक बिलो 30 पर, मतलब जो इसकी जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी जो उसको पर थाउजेंड में उसको कैलकुलेट करते हैं तो उसको भी थोड़ा उसको भी कम करना था। देन इसके अलावा achieving universal immunization of the children against the vaccine preventable disease, और जो वैक्सीनेशन हो रहा था, जो इंटरनेशनल जो वैक्सीन थी उसको भी पूरा यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन करना था बच्चों में। Then promoting delayed in marriage for the girls, और जो गर्ल्स मैरिज जो होती थी जल्दी, जिसको चाइल्ड मैरिज बोलता था, उसको ख़त्म करना था। और डिलेड मैरिज मतलब गर्ल्स की जो एज बना दी थी like 21, so 18 as, 18 years उसको कंफर्म कर दी, तो उसको और प्रमोट करना, लाइक गर्ल्स की शादी जितना डिले हो उतना अच्छा है। Promoting delayed marriage for the girls, girls के लिए डिलेड मैरिज को प्रमोट कर रहे थे, लाइक उसकी एक तो एज 18 कर दी थी, इतनी होनी चाहिए, तो इसमें ये है। देन इसके अलावा making family welfare for a people centred program, मतलब एक पीपल सेंटर्ड प्रोग्राम स्टार्ट किया फॉर फैमिली वेलफेयर के लिए। सो, ये सब चीज़ें इस नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी 2000 में ये सब चीज़ें थी। तो इसमें इसके अलावा एडोलेसेंट पर भी थोड़ा फोकस किया था। So it identified the adolescent as one of the major section. So इसमें जो एडोलेसेंट था उसको उस सेक्शन को काफ़ी मेजर सेक्शन की तरह ट्रीट किया गया, बिकॉज इट, इसके अलावा population that need great attention, तो इसको एज ए इंपॉर्टेंट सेक्शन की तरह ट्रीट करने लगे। So beside nutrition requirement the policy puts greater emphasis on the, और मतलब इनको उनको मतलब कुछ अलग ग्रेटर एम्फेसिस इनको देने लगे on other important needs like adolescent including protection from the unwanted pregnancy and sexually transmitted disease. So unwanted pregnancy जो होती है प्लस जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज होती है, इन चीज़ पर भी और ज़्यादा फोकस करने लगे एडोलेसेंट के और उस एज सेक्शन को फोकस करते हुए। सो इन चीज़ों पर भी नेशनल नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसीज़ पर ये सारे प्रोग्राम भी इनके अंडर चलाए गए। देन इसके बाद it call program for that aim to towards encouraging delayed marriage. So इसमें भी encouraging delayed marriage and child bearing, education for adults and about the risk of unprotected sex, then making contraceptive service access, accessible and affordable, and then provide food, supplements, nutrition services, strengthening legal measure to prevent child marriage. तो ये सब चीज़ें इस एनपीपी के अंडर ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों के पॉइंट को या उन पर चीज़ों को फोकस करके चला पर चलना चलाया गवर्नमेंट ने।
देन इसके बाद people are the nation's most vulnerable resources, मतलब पीपल जो है नेशन का मोस्ट वल्नरेबल रिसोर्सेज है। And a well educated healthy population provides potential power. और जब कोई भी पॉपुलेशन जो होती है, एक एजुकेटेड पॉपुलेशन होती है, हेल्थी पॉपुलेशन होती है, वो क्या मतलब एक पोटेंशियल पावर को प्रोवाइड करती है, मतलब वो एक नेशन के लिए एक, एक पोटेंशियल क्रिएट होता है, पोटेंशियल पावर क्रिएट होती है अगर वो पॉपुलेशन हेल्थी होगी और एजुकेटेड होगी। इसमें ये बताने को, इसमें ये बताया। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।